विवाह मुक्त जिला बनाने की दिशा में सभी को मिलकर प्रयास करने की आवश्यक्ता विधायक अवधेश सिंग हाजीपूर से चंद्रकांत पाठक की रिपोर्ट बिहार सरकार बच्चों के कौशल विकास की दिशा में लगातार प्रयास कर रही है सरकार का उद्देश्य है कि युवाओं का क्षमता वर्धन करके उन्हें आगे बढ़ने अवसर प्रदान किया जा रहा है उक्त बाते हाजीपूर के विधायक अवधेश सिंग ने स्वर्गिया कनहाई शुकला सामाजिक सेवा संस्थान के तत्वावधान में शुकला सभागार में आयोजित कार्यक्रम में कही इस अवसर उन्होंने कहा कि बिहार स्किल डेवलप्मेंट मिशन के तत्वाधान में अलग अलग ट्राडों पर कौशल विशाल विकास का कार्यक्रम चलाया जा रहा है साथ ही प्रत्येक प्रखंडों में कुशल युवा कार्यक्रम सरकार द्वारा संचालित है ताकि बच्चे पढ़कर आगे बढ़ सके इस अवसर पर उन्हुने बच्चों को बालविवाह मुक्त भारत अभियान की सफलता हेतु शपत दिलाई तथा वैशाली जिलों को बालविवाह मुक्त जिलाबनाने की दिशा में सभी को मिलकर प्रयास करने की आवश्यक्ता पर बोल दिया कार्यक्रम में संस्थान के सच्छिव सुधीर कुमार शुकला ने बताया कि बाल विवाह मुक्त भारत अभियान के तहद भारत के 450 जिले में कार्य किया जा रहा है हम सभी का उद्देश्य है कि वैशाली को बाल विवाह मुक्त जिला बनाया जाए इस दिशा में स्कूलों में आंगनबाडी के दो पर समुदाय के बीच जागरूकता कार्यक्रम चलाई जा रही है अपना नाम लेना है सब्त रिष्ठा पुर्वत सब्त लेता होंके और भारा बर से कम उम्रकी लगी एवं 21 बर से कम उम्रकी लगी का विवान नहीं करूंगा मैं ऐसे किसी भी आयोजन में सामिल नहीं होंगा जहां पाल जिवार किया जा रहा होगा कम उम्रकी साधी एक सामाणी पुराई और कानूनी अप्राण है अता मैं परंद करता हूं एकी बुर्थ खाम के विए और संबत प्रयास करूंगा मैं अपने जिले को बाल विवा मुत बनाने की प्रतिक्या करता हूं